मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। Nani Dadi Ki Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए ना, आम आजकल बहुत आ रहा है, सीजन आम का बहुत है, तो आज मैं एक आम के बनाया आपने कैसे लगा। अब ये देखो आप, हम एक कुकर रख देंगे इस पर कुकर रख दिया ना। अब थोड़ा सा चावल हमने ना पहले से ये भिगो करके आधा घंटा रख दिया था चावल। अब इसको मैं इसमें डाल दूँगी। भीगा हुआ है, आधा घंटा ही भिगोया है, ज़्यादा नहीं भिगोया है। अब इसमें डाल दूँगी मैं। ऐसे खीर बनाने में हमें कम से कम एक डेढ़ घंटा लगता है, पर आज आपके खीर ना पाँच मिनट में बनकर तैयार होगा। इस तरह से आप खीर, जब भी आपका मन हो खीर खाने का, तो इस तरह से बनाइए, आराम से खाइए। ये देखिए, इसमें हमने फिर दूध डाल दिया एक कप, एक कप ही इसमें दूध डाला है अभी, क्योंकि ये उबल जाएगा ना तो दूध सारा बाहर गिरेगा। अब बस दो तीन सीटी आएगा तो इसको बंद कर देंगे, ज़्यादा नहीं बनाना है। चावल तो हम एक सीटी में बंद कर देते हैं, पर ये खीर है थोड़ा इसको गलना चाहिए चावल को, तो इसको हमने तीन सीटी आया बंद कर दिया था, ठंडा हो गया था। ठंडा हो जाने के बाद इसको हम खोलेंगे, गरम में नहीं। ये देखिए बन गया ना हमारा, पक गया है, एकदम गल गया है। दूध में, दूध में तो खीर बनाते हैं पका करके, ऐसे ही तो बनता है, हैं दूध से ही खीर। जो चावल दूध में पक जाता है उसी तो खीर बोलते हैं। तो हमारा चावल दूध में पक गया, ये खीर हो गया। अब इसमें मैं ऊपर से दूध डाल दूँगी, गाढ़ा हो गया ना, पहले दूध डालते तो सारा निकल जाता है उबल करके। अब डालूँगी तो इसको खीर जैसा कर दूँगी। ये देखिए इसमें दूध मैंने ना और ऊपर से डाल दिया, क्योंकि चावल हमारा पक चुका है एकदम। और दूध डालकर मिला देंगे इसको, अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। देख हमारा तैयार हो गया ना खीर पाँच मिनट में, क्योंकि सीट, सीटी आने में कितना टाइम लगता है चावल का, कोई नहीं, ज़्यादा बिल्कुल टाइम नहीं लगता। फटाफट रखिए, फटाफट सीटी आ जाता है। मेरे ख्याल से दो या तीन मिनट में इसके तीन चार सीटी मार देगा ये, <laughs> है ना। हाँ ऐसे ही होता है। ये देखिए गल गया ना एकदम, खीर हमारा बन गया, तैयार हो गया। समय के बचत, गैस की बचत, गर्मी से बचत। गर्मी में आप खीर बनाने लगो तो डेढ़ घंटा किचन में खड़ा होकर खीर से ज़्यादा तो हमारा हालत ख़राब हो जाएगा, पसीना ही निकाल देंगे हम। <laughs> फिर खीर क्या खाएंगे बताइए, हाँ? खीर से ज़्यादा तो हमारा गर्मी में खड़ा होकर हालत ख़राब हो जाएगा, फिर खीर क्या खाएंगे। इसलिए इस तरह से खीर बनाइए और गर्मी से बचिए। खीर के खीर तैयार है। देखा कैसे बन गया ना एकदम।
समय बचत, गैस बचत, गर्मी से बचत, सारे बचत हैं, सब सेविंग है इसमें। इस तरह से बनाकर खाएंगे तो। अब प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, आप लोग भूल जाते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, करिए, बढ़ाइए हमें आगे, तभी तो हमें आप लोगों के साथ रहेगा। इसमें हमने शुगर फ्री डाला है, चीनी नहीं डाला है, क्योंकि चीनी मैं नहीं खाती हूँ। और गुड़ डालती तो हो सकता था फट जाए ये, ये खीर हमारा दूध, इसलिए हमने इसमें शुगर फ्री डाला है, थोड़ा ही डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है। ये इसमें हम अभी आम डालेंगे, तो आम का तो अपना ही मिठास रहता है। ये जब ठंडा हो जाएगा ना खीर, तब इसमें आम डालेंगे। पक गर्म में नहीं, गर्मी में इसका गरम गरम में नहीं डालेंगे, नहीं तो कई बार होता है दूध फट जाता है जब हम डाल देते हैं तो। इसलिए इसको हमने बना करके रख दिया, ये ठंडा हो जाएगा तब उसमें हम आम डालेंगे। और ये जब तक ठंडा होगा तब तक हम अब और कुछ बनाएंगे। अभी देखते जाइए, देखिए मिक्स करके हमारा बिल्कुल खीर तैयार है। चाहे तो इसे भी आप खा सकते हैं, इसको लेकर के कटोरी में निकालिए, खाइए, शुरू हो जाइए। आ, मन तो बिल्कुल वो हो रहा है कि बस खा ही लें जा कर के। <laughs> सच्ची मन एकदम ललचा रहा है जी। देखा, अब इसमें थोड़ा सा ना ड्राई फ्रूट डाल देंगे, जो हमने पहले से उसको चॉपर में करके रखा हुआ है, एक डब्बा करके रख दिया है, जब होता है तब उसमें डालते रहते हैं। और थोड़ा डाल दिया हमने जिसमें वो ड्राई फ्रूट। ये लीजिए जी हमारा खीर। देखिए खीर तो बन गया। मैंने आपसे कहा था ना अदरक लगा हुआ इसमें खीर और पूड़ी खाते हैं, दाल वाली पूड़ी खाते हैं, पर आज मैं दाल वाली पूड़ी नहीं बनाऊंगा, आज मैं कचौड़ी जैसे बना रही हूँ। अजवाइन वगैरह ये सब डाल करके बनाते हैं ना, अजवाइन, जीरा, हींग। इस आटा मैंने इसको करके रख दिया था पहले से ही। थोड़ा घी डाला इसमें आटे में मोइन के लिए, और थोड़ा सा अजवाइन, हींग, नमक, जीरा, हल्के से काली मिर्च इसमें डाल दिया है। अब पहले से करके रख दिया है। अब इसको मैं पूरी जैसे बनाऊंगी, खस्ता पूरी बन जाएगी ये। तो दाल वाली पूरी बनाने में टाइम लगता है थोड़ा, वो किसी दिन और बनाएंगे। आज मैंने सोचा चलो इसी को aam ki kheer और पूड़ी खाते हैं। कचौड़ी कचौड़ी कही है, नमकीन कचौड़ी हो जाएगी। ये बनाते हैं ना खस्ता कचौड़ी, वो है ये। अब इसको मैं बेल कर रख दूँगी छोटा छोटा। आप लोग अदरक में खाते हैं कि नहीं, कौन कौन खाता है आप हमें बताएंगे, कमेंट करेंगे कि आप लोग क्या क्या खाए अदरक में। ठीक है, हमें दाल की पूड़ी बनती है पर नहीं बना आज हमने, बहुत गर्मी है ना, इसमें दाल के पूड़ी बनाने में थोड़ा ज़्यादा ही टाइम लग जाता है। ये तो जल्दी बन जाएगी हमारी पूड़ी। जितना जल्दी हमने खीर बनाया उतना जल्दी पूड़ी भी तो बनाए ना, नहीं तो सारा मज़ा ख़राब हो जाएगा खीर का। <laughs> गर्मी में कैसे हम खाएंगे, इतना गर्मी, ऐसे ही गर्मी बहुत हो गई बाप रे। ये देखिए, अब इसको मैं बेल करके रख दूँगी, फिर उसके बाद गैस ऑन करूँगी। अभी मैंने पंखा चला रखा है इसलिए गैस ऑन नहीं किया। इसको बेल करके रख दूँगी, फिर पंखा बंद कर दूँगी, फिर गैस ऑन करूँगी। ये लीजिए, हमारा सारा बेल गया, रख दिया हमने अपने पूड़ी को। अब ये गैस को ऑन करके इसमें हमने डाल दिया था तेल, और अब इसको हम बना लेंगे। देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना, बहुत खस्ता बनती है पूड़ी ये ऐसे। आओ आप लोग तो बनाते होंगे। ये देखिए पूरी धड़ा धड़ धड़ बन कर सब तैयार हो जाएगी। नाश्ता का टाइम है, हम जल्दी से नाश्ता कर लेंगे अपना जा कर के फटाफट। हाँ, तो आप लोग भी इस तरह से बनाइए और हमें बताइए आप लोगों ने क्या बनाया, क्या खाया इसके साथ, aam ki kheer के साथ। प्लीज़ आप लोग कमेंट किया करिए। कमेंट आप करते हैं ना तो हमें थोड़ा हौसला होता है कि हाँ हमारी चीज़ आप लोगों को पसंद आ रही है। कमेंट करेंगे आप तभी हमें पता चलेगा कि पसंद आई नहीं आई। कमेंट करने से हमारा हौसला बढ़ता है, नहीं तो हम सोचते हैं कि पता नहीं क्या मैं बना रही हूँ, किसी को पसंद आ रहा है नहीं आ रहा है। इसलिए प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग कमेंट ज़रूर करिए हमारे रेसिपी के बारे में, जैसा भी बनता है, जैसा भी आप लोगों को लगता है। और जो गलती आप हम बताइए हम उसको सुधारेंगे भी, ऐसी बात नहीं है। जो आप लोगों को खाना वो भी बताइए, उसको भी हम कोशिश करेंगे कि बनाएं, बताएं आप लोगों को, अगर मेरे समझ में आ गया तो।
अपनी रेसिपी बताइए ताकि उससे भी हम भी तो कुछ सीखें। आप लोग क्या क्या बनाते हैं तो इससे हम भी बना कर आगे दिखाएं। आपके नाम से आप लोग कहाँ से बता रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, क्या कहाँ की रेसिपी है, तो हम आगे बताएंगे कि इस जगह के ये रेसिपी है, यहाँ से कमेंट था आपके नाम के उससे। देखिए जी हमारे तो सारा पूड़ी बन गया, अब तो अब तो तैयार हो गया। कैसे फूली फूली हो रही है, एकदम करारी सी। हाँ हाँ, ये देखिए सारी बन गई हमारी पूड़ी। अब हम चलते हैं अपने फाइनल उस पर इसके नाश्ते के। ये हमारे तब तक खीर भी ठंडा हो गया, पूड़ी भी बन गई, ये खीर भी हमारी ठंडी हो गई, क्योंकि हमें खीर ठंडी ही करनी थी, गर्म नहीं रखना था। अब इसमें क्या करूँगी ना मैं, आम जो है दो आम था, उसको हमने ये इसको निकाल लिया पल्प से इसका, और निकाल करके अच्छी तरह मिक्स करके रख दिया। अब मैं इसमें डाल दूँगी। अब इसमें आम का टेस्ट आएगा, आम के खीर ये बन गया, बिल्कुल आम का ही टेस्ट आएगा इसमें, इसीलिए हमने इसमें शुगर फ्री डाला। मैं चीनी आपको इसे तो मीठा जितना पसंद हो डाल सकते हैं, पर इसमें तो आम के भी मिठास है ना, इसलिए कम ही चीनी डालिए। ये ज़्यादा आपको मीठा खाना हो ज़्यादा डाल दीजिए, कोई बात नहीं। ये देखिए बहुत अच्छा लगता है टेस्ट इसका। जो लोग खीर नहीं खाते होंगे वो लोग भी खा जाएंगे इसको। अब बच्चे तो बहुत प्रसन्न होकर खाते हैं, खुश होकर के। आम है ना, आम तो सबको, बच्चे बड़े सबको पसंद आता है, इसलिए बच्चे बहुत खाते हैं अच्छे से। अब लीजिए जी, हम तो अपना नाश्ता तैयार कर लिए, प्लेट तैयार कर रहे हैं, अब चलते हैं खाने के लिए। ठीक है, आइए आप लोग भी खाइए और हमें बताइए कैसा बना रेसिपी, कमेंट करिए। देखिए हमने अपनी पूड़ी तो डाल दिया, कचौड़ी चाट जो भी है। देखिए अब इसमें मैं खीर डाल रही हूँ कटोरी में। ये देखिए खीर डाल दिया। अब इसमें थोड़ा सा ना आम के टुकड़ा रख देंगे, वो मुंह में आएगा ना, बहुत अच्छा लगेगा ये। ये देखिए आम के टुकड़ा ना रख देंगे तो जब हम खाएंगे तो मुंह में आता है, बहुत अच्छा लगता है ये। ये लो जी, हमने आम के टुकड़ा भी रख दिया। अब हम इसे, आज करेले का अचार भी हमने बनाया है, तो वो सब्जी नहीं बनी है, तो उस अचार के साथ हम इसको खाएंगे।
ये लीजिए, देखिए कितना अच्छा लग रहा है। आज ही बनाई हूँ, ताज़ा ताज़ा है बिल्कुल, एकदम बहुत टेस्टी लगता है करेला का अचार। आप लोग बनाते हैं ना, खाते होंगे, हमें कमेंट करेंगे आप लोग कैसे बनाते हैं, ठीक है। ये लीजिए जी, हमारा तो पूरा नाश्ता तैयार हो गया, अदरक का खीर पूड़ी अचार। अब हम चलेंगे, जाएंगे, खाएंगे। अरे आप लोग भी अपने बच्चों को, परिवार को खिलाइए और हमें बताइए कैसा लगा आपको आम का खीर। फटाफट 5 मिनट बनने वाला खीर, इसका झटपट खीर। हम्म। और मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छा लगेगा आपके बच्चों को, परिवार को। इसलिए आप लोग एक बार इसको ज़रूर बना के, आम के सीज़न है अभी, ज़रूर बना कर खिलाइए और आप भी खाइए और हमें कमेंट भी करिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए रेसिपी के साथ।